2024 लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस सेवा दल से छत्तीसगढ़ के प्रभारी बनाए जाने पर राष्ट्रीय सचिव प्रताप नारायण मिश्रा अपने एक दिवसीय प्रवास पर bhilai पहुँचे, जहाँ निगम bhilai के वार्ड 21 की पार्षद के निवास स्थान पर उनका भव्य स्वागत किया गया।
2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस सेवा दल के राष्ट्रीय सचिव प्रताप नारायण मिश्रा को छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनाया गया है और जिम्मेदारी सौंपी गई है कि छत्तीसगढ़ की पूरी 11 सीटें जीतने के लिए कार्य करें, जिसके लिए प्रताप नारायण मिश्रा छत्तीसगढ़ प्रवास पर हैं। इस दौरान नगर पालिक निगम bhilai वार्ड 21 की पार्षद नेहा साहू के निवास पर उनका आगमन हुआ, जहाँ सेवा दल के विभिन्न जिलाध्यक्ष, वार्ड अध्यक्ष विशेष बैठक में शामिल हुए। यहाँ प्रताप नारायण मिश्रा का भव्य स्वागत कांग्रेस सेवा दल के सिपाहियों ने आत्मीय और भव्य रूप से किया और लोकसभा चुनाव में छत्तीसगढ़ की सभी 11 सीटें किस तरह से जीती जाए इस पर चर्चा हुई। चर्चा में कांग्रेस की वर्तमान स्थिति पर विचार करते हुए छत्तीसगढ़ से 11 लोकसभा सीटें जीतने के लिए ठोस रणनीति बनाने की पहल की गई। बैठक में उपस्थित सभी जिलाध्यक्ष एवं अन्य सेवा दल के कार्यकर्ताओं में नई ऊर्जा का संचार किया गया और बताया गया कि छत्तीसगढ़ की जनता सिर्फ चार महीने में यह समझ गई है कि छत्तीसगढ़ में काबिज हुई भारतीय जनता पार्टी की सरकार को चुनकर उन्होंने गलती कर दी है और अब छत्तीसगढ़ की जनता कांग्रेस के साथ है। कांग्रेस सेवा दल के राष्ट्रीय सचिव ने मीडिया से चर्चा के दौरान भी छत्तीसगढ़ में वर्तमान में काबिज भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर हमला किया और कांग्रेस की सरकार को वादा निभाने वाला बताया।
हम अपने chattisgarh सेवा दल परिवार में सेवा दल के जो हमारे अलग अलग संगठन है, शहर, जिला, ग्रामीणों में, हम वहाँ पर संगठन के सेवा दल के कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं, वार्ता कर रहे हैं और सेवा दल ने एक तीन प्रोग्राम बनाए हैं और अपने कांग्रेस प्रत्याशी को उनको जिताने के लिए संकल्पित हुए हैं। हमारा हर एक कार्यकर्ता जहां जहां जिस जिस बूथ पर हमारा सेवा दल का कार्यकर्ता है, हमारा एक नारा है, बूथ जिताओ। सेवा दल ने नारा दिया, अपना बूथ जिताओ। इसके बाद दूसरा, हम हमारे सेवा दल के कार्यकर्ता जनता के बीच में जा रहे हैं। कांग्रेस की जो घोषणाएँ हमने की हैं, उन घोषणाओं को जनता के बीच में रखेंगे और अपनी बात को रखेंगे। दूसरे लोग क्या कहते हैं इससे हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम अपनी पार्टी के सिद्धांत, नीति, रीत और कार्यक्रमों को लेकर जनता के बीच में जा रहे हैं। जनता एक बात जानती है कि हम कांग्रेस के लोग जो कहते हैं वो करते हैं, जो करना होता है वही कहते हैं। हम कोई भी बात ऐसी नहीं कहते जो न कर सके। हम केंद्र में जब कांग्रेस की सरकार थी, माननीय मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे, माननीय सोनिया गांधी जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, तब भी हमने उन कार्यक्रमों को जनता के बीच में, जनता को जो अधिकार है उनको दिया, चाहे वो जन सूचना का अधिकार हो, चाहे किसानों का अधिकार हो, और आज वो सब ठंडे बस्ते में पड़े हुए हैं। तो जनता जानती है और हम अपनी बात जनता के बीच में रख रहे हैं। मुझे विश्वास है कि छत्तीसगढ़ में हमारे लोकसभा में कांग्रेस के प्रत्याशी बहुत बड़ी मात्रा में संख्या में जीतकर पिछली बार से आ रहे हैं। लोकसभा का चुनाव संपन्न होने के बाद जब रिजल्ट आएंगे और कांग्रेस पार्टी निश्चित रूप से अब की बार सत्ता में आएगी वापसी। जब सत्ता में आएंगे तब आप ये प्रश्न हमारे तीन महीने बाद, आप जितने महीने यहाँ chattisgarh में गुजर गए हैं, उस तीन महीने के बाद यही प्रश्न आप मुझसे दोबारा करना तो आप खुद पाएंगे कि कांग्रेस जो कहती है वो बैठने के बाद, सत्ता के बैठने के बाद सबसे पहले घोषणाओं को अमली जामा पहनाया जाएगा, घोषणाएं पूर्ण होंगी। जो बहनों के लिए धन लक्ष्मी योजना आई है वो सबसे पहले पूरी की जाएगी, क्योंकि कांग्रेस जो कहती है वही करती है। बहुत अच्छी प्रश्न आपका है कि chattisgarh में जो जनता ने हमको विपक्ष में बैठने का जो अधिकार दिया था, हम हमारे हमारे जितने भी प्रदेश और राष्ट्रीय नेता थे उन्होंने जनता को धन्यवाद देते हुए और उसको सहर्ष स्वीकार किया और हम अपना उत्तरदायित्व पूर्ण विपक्ष का chattisgarh में निभा रहे हैं। लेकिन इन महीनों में <clears throat> इन महीनों में जनता जान गई कि जो कांग्रेस की सरकार में माननीय मुख्यमंत्री जब थे भूपेश बघेल जी, उन्होंने जो घोषणाएं की थी, जो कांग्रेस की, जो अमली जामा कांग्रेस की उन घोषणाओं को कराया गया था, जो उन कार्यक्रमों को लागू कराया गया था, आज वो सब जनता से दूर होती चली जा रही है। वो जो जनता को, जनता के हित के कार्यक्रम, आदिवासी भाई बहनों के जो हित के कार्यक्रम थे, वो सब आज इस सरकार में दूर दूर होते चले जा रहे हैं। ये चर्चा हमारे कार्यकर्ताओं ने बताया है, हमारे साथियों ने बताया है कि जो योजनाएं जिनका लाभ कांग्रेस के समय मिलता था, वो योजनाएं अब जनता को नहीं मिल रही हैं। आज हमेशा कांग्रेस की सरकार जनता के साथ उनके दुख दर्द, सांस्कृतिक, सामाजिक और आर्थिक रूप से कांग्रेस ने जनता के बीच में कार्य किया है उनकी मजबूती के लिए। आज आप देखिएगा कि इन सबसे दूर होती चली जा रही जनता। आज जनता का पूरा झुकाव कांग्रेस पार्टी की तरफ है। उनका आशीर्वाद आज कांग्रेस प्रत्याशी को भरपूर मिल रहा है। जहां जहां कांग्रेस प्रत्याशी जा रहे हैं उनको उनका समर्थन, उनका स्वागत, उनका प्रेम स्नेह जनता को जो मिल रहा है प्रत्याशी को, इससे लग रहा है कि जनता जान चुकी है कि कांग्रेस जो कहती है वही करती है, जो करती है उसी को हम कहते हैं। निश्चित रूप से हमारे यहाँ पर chattisgarh में बहुत बड़ी संख्या में लोकसभा प्रतिनिधि दिल्ली कांग्रेस पार्टी की प्रत्याशी के जीत के रूप में जाएंगे।
अगर लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर विशेष तौर पर chattisgarh में दोनों ही दीगर पार्टियां अपने अपने स्तर पर तैयारियों में जुटी हुई है और एक दूसरों पर इल्ज़ाम की झड़ी लगाती नजर आ रही है। देखना होगा कि जिस तरह chattisgarh की जनता ने विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को नकार दिया और भाजपा को अपना समर्थन दिया, क्या उसी प्रकार लोकसभा चुनाव में भी उलटफेर देखने को मिलेगा या नहीं।
ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.